नमस्कार बच्चों, टेक्निकल क्लासेस में आपका स्वागत है। जैसा कि बहुत सारे बच्चे ने मैसेज पे मैसेज कर रहे किए जा रहे थे कि सर अभी का जो सैलरी जो है उसके अकॉर्डिंग कितना सैलरी ग्रॉस सैलरी आ रही है, कितना उसमें कटौती होती है और कितने सीएमएफ में जमा होता है, उसके बारे में आज इस सेशन में चर्चा करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, NCL assistant foreman salary की बात करें तो 2020 में जो बच्चे ज्वाइन किए थे उस समय उसका बेसिक जो था वो 31,000 के करीब था। अभी जो बेसिक हो गया है वो 47,000 के करीब हो गया है। तो जो ये जो आपका जो SALARY STRUCTURE है वो 47,000 के अकॉर्डिंग है। तो देखेंगे इसमें कि कितना आपको ग्रॉस सैलरी बनता है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मैं देख के आ रहा हूं कि लोग लाइक नहीं कर रहे हैं। आपके लिए मैं दिन रात मेहनत करके वीडियो बना रहा हूं। आपसे एक उम्मीद करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के बाद 200 सब्सक्राइबर तो होंगे ही। चलिए, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूं क्योंकि आपका एग्जाम भी है, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये जो SALARY SLIP है ये आपको जुलाई मंथ का है, ये ASSISTANT FOREMAN का है, ये जुलाई मंथ का 2023 जुलाई का है, अभी 2024 का नहीं है, ये जुलाई 2023 का, मतलब समझिए कि ऑलमोस्ट आपको 7 टू 8 मंथ बिफोर का है। देखिए, यहाँ पे जब आप ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग प्रोजेक्ट है। ये जो मेरा जो दोस्त ये जो है वो कृष्णशिला में पोस्टेड है, यूनिट कृष्णशिला है। यहाँ पे अलग-अलग प्रोजेक्ट हैं, खड़िया हो गया, कृष्णशिला हो गया, दूधी चिवा हो गया, जयंत हो गया, ये सब अलग-अलग एरिया है माइंस का। इसमें इसका जो डिजाइनेशन अभी भी ASSISTANT FOREMAN है, अभी भी ASSISTANT FOREMAN मैकेनिकल है। इसका जो डिपार्टमेंट है वो ई एंड एम डिपार्टमेंट में है, E and engineering and sorry electrical and mechanical department में इनको है, जहाँ पे पंप वगैरह का इंस्टॉलेशन होता है। जहाँ मैंने बताया था इसके प्रीवियस वीडियो में मैं बताया हूँ। अगर कोई बच्चे ई एंड एम और एक्सकेवेशन में डिफरेंस नहीं समझ पा रहे हैं तो मेरा वीडियो प्लेलिस्ट में है, जाकर वहाँ जरूर देखें। ये आपको स्टेट बैंक का है इनका। देखिए, इसमें जो टोटल सैलरी जो है इसका, इनका जो बेसिक है अभी पचास हज़ार दो सौ बारह रुपया, फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड ट्वेल्व, पचास हज़ार दो सौ बारह रुपया है। यहाँ से भी बेसिक आप देख सकते हैं कि बेसिक जो है पचास हज़ार दो सौ बारह रुपया है, ठीक है। अब इसमें क्या किया है, छुट्टी में आपको देखिए इन्होंने करंट में इन्होंने 22 दिन का अटेंडेंस किया था, ठीक है, जिसमें 5 दिन का वीकली ऑफ था, ये 5 डेज का वीकली ऑफ था। एक मिनट, यहाँ पे दिख रहा होगा कि 5 डेज का वीकली ऑफ है इनका। अब इन्होंने क्या किया है कि संडे किया है, 4 संडे इन्होंने किया है। अब 4 यहाँ पे।
चार संडे किया है तो अब चार संडे में संडे का ही यहाँ पैसा मिलता है। देखिए यहाँ पे कौन कौन से अलाउंस मिलते हैं। सबसे पहली बात, बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे सर ट्रेनिंग पीरियड में क्या हमको डीए मिलेगा, एचआरए मिलेगा। एचआरए उसको दिया जाता है जो अगर एनएल, एनसीएल का जो क्वार्टर है उसमें नहीं रहना चाहता है, उसके अलावा कहीं और रहना चाहता है, तो उनको एचआरए दिया जाता है। एचआरए तभी मिलेगा जब उनके क्वार्टर को आप नहीं लेंगे। ज़्यादातर जो बच्चे जाएंगे जब शुरुआत में जाएंगे तो एचआरए में आपको, एचआरए में आपको दो या तीन परसेंट को एक रूम में, मतलब एक क्वार्टर में रखेगा। टू बी एच के का फ्लैट देता है, टू बी एच के का फ्लैट देगा, जिसमें से आपको दो या दो या तीन आदमी को रखेगा, ठीक है। ज़्यादातर दो, दो आदमी को ही रखता है। सिक्स मंथ के बाद आपको सिक्स महीने, सिक्स मंथ, छः महीने के बाद आपको क्या करेगा कि आपको single single quarter two B H K का क्वार्टर, टाइप सी क्वार्टर आपको मिलेगा। अब इसमें देखिए वीडीए की बात करें, वेरिएबल डीआरएनएस अलाउंस। देखिए मैं यहाँ पे कुछ बच्चे ने पूछा था कि सर मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया कि टोटल जो डीए अभी जो है फोर्टी परसेंट के करीब बनता है। देखिए मैं फोर्टी परसेंट की जो बात किया था वो टोटल अलाउंस के साथ मिलाकर मैंने किया था। वो डीए में मैंने वहाँ पे मुझे मिस्टेक हुई थी, लेकिन डीए फोर्टी परसेंट जो बात किया था पूरा मिला करके जब करेंगे तो देखिएगा वेतन उतना ही बनेगा। अब इसमें जो वीडीए जो है आपको इनको five thousand nine hundred twenty five मिला है। अब एक मिलता है special allowance, special dearness allowance जो सिर्फ foreman वगैरह को मिलते हैं। इनका जो स्पेशल डियरनेस अलाउंस है ये जो फिक्स है आपको, ये आपको इसमें बढ़ोतरी नहीं होते है। वीडी में वीडीए तो आपको बढ़ते रहता है, तीन मही-, तीन महीना के अंदर बढ़ेगा, लेकिन ये आपको one point seven nine five percent basic plus basic का इतना मिलेगा, ठीक है, one point seven nine five percent ये आपको फिक्स है। वीडीए जो है हर एक तीन महीना में, एक प्रत्येक तीन महीना में आपको तीन महीने के अंदर आपको इसमें बढ़ोतरी होता है। किसमें? वीडीए में। वेरिएबल वेरिएबल डियरनेस अलाउंस यही चलते बोला जाता है। अभी अगर इनको सोलह परसेंट है तो आपको तीन महीना बाद सोलह या अठारह परसेंट हो जाएगा। एक साल के अंदर करीब करीब सात परसेंट के करीब इंक्रीमेंट इसमें होता है, सेवन परसेंट के करीब इंक्रीमेंट होता है ऑन एन एवरेज। लेकिन ये जो सेवन परसेंट ये फिक्स नहीं है, वेरिएबल है। देखिए नाम ही है वेरिएबल, तो ऐसा नहीं कह दिया कि सेवन परसेंट तक सब कहना कि सर तो आप सेवन परसेंट बोल दिए थे, नहीं। वेरिएबल का मतलब हो गया कि किसी साल आपको टोटल आठ परसेंट का भी हो सकता है, किसी साल अगर कंपनी का प्रॉफिट उतना नहीं रह पाया तो आपको तीन परसेंट का भी होगा, लेकिन ये कंपनी के प्रॉफिट पे डिपेंड करता है। अगला जो है आपको ट्रांसपोर्टेशन है। ट्रांसपोर्टेशन में आपको हर एक दिन के लिए आपको साढ़े अड़सठ रुपया, sixty eight point five, sixty eight point five rupees मिलेगा एक दिन का। अब जितना दिन आप किए हैं, जैसे ये किए बाईस प्लस चार संडे किए थे तो चार संडे बाईस प्लस छब्बीस, तो टोटल ट्वेंटी सिक्स डे इन्हें ड्यूटी किए, ठीक है। ये ट्वेंटी सिक्स डेज में इनको जो सैलरी में आपको सिक्सटी एट पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कीजिएगा, तो ये आपको इसको ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस के करीब मिलेगा, मिला है one thousand six hundred twenty five rupees. अब बात आती है प्रोडक्शन इंसेंटिव। देखिए प्रोडक्शन इंसेंटिव जो होता है वो बच्चे को मिलता है। इसमें आपको जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग का भी है और कोई अगर FOREMAN भी है या फिर कोई टेक्नीशियन है, सबको ये प्रोडक्शन इंसेंटिव मिलता है। लेकिन उन बच्चों को नहीं मिलता है जो ऑफिस में हैं। ऑफिस इन द सेंस कि जिनको पोस्टिंग वाटर डिपार्टमेंट में हो गया या सी एच पी डिपार्टमेंट में हो गया, कोल हैंडलिंग प्लांट में, तो वाटर डिपार्टमेंट में हो गया, यहाँ पे इनको नहीं मिलेगा, सी एच पी वालों को मिलता है, बाकी सबको मिलता है। ये आपको मिलेगा प्रोडक्शन इंसेंटिव, इनका फिक्स होता है सेवन थाउजेंड रुपीज, ये सेवन थाउजेंड आपको मिलेगा, ठीक है। वीकली ऑफ इनको, अब देखिए अगर आपने कोई वीकली ऑफ किया है संडे, तो संडे में जो वीकली ऑफ अगर देखिए इन्होंने चार, चार दिन वीकली ऑफ किया था, चार दिन आप इसने सॉरी हाँ इसमें चार दिन इसने वीकली ऑफ किया था, ठीक है। तो वीकली ऑफ चार दिन किया तो उसका वेतन मिला आठ हजार सात सौ पचहत्तर रुपया। अब ये जो आपको है ना, जितना बेसिक होगा ना, वो एक दिन का जो वेतन होगा उसको basic plus VDA plus SDA जोड़ने के बाद एक दिन का वेतन होगा, उसमें चार दिन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको eight thousand seven hundred seventy five rupees के करीब आता है। ये हो गया वीकली ऑफ करने के बाद। अब कोई बच्चा ओवर टाइम कर देता है, मान लीजिए एक घंटा कर दिया डेली ओवर टाइम, उसका मिलता है पाँच हजार। ये आपको फिक्स है, ये आपको पाँच हजार फिक्स है, ये आपको नहीं, ये पाँच हजार फिक्स है। आपको अगर ग्यारह दिन करेंगे तो पाँच हजार मिल जाएगा। ग्यारह मतलब ग्यारह दिन में एक एक घंटा डेढ़ डेढ़ घंटा आप अगर एक्स्ट्रा ड्यूटी कर दिए तो आपको पाँच हजार इधर से बन जाता है। और ये जो आपको स्पेशल अलाउंस है दो हजार तीन सौ छियासठ, ये आपको फिक्स है, ये दोनों आपको फिक्स है, हर एक महीना इतना ही रहेगा, लेकिन वीकली ऑफ आपको बढ़ेगा। प्रोडक्शन इंसेंटिव आपको प्रॉफिट पर डिपेंड करता है, प्रोडक्शन इंसेंटिव प्रॉफिट पर डिपेंड करता है, कुछ परसेंटेज जो आता है आपको सबको कोलियरी में बांटा जाता है। अब इस सबको जोड़ेंगे तो आपको टोटल वेतन जो बन रहा है बाबू वो eighteen thousand eight hundred five, eighteen thousand eight hundred five point eight two इतना रुपया इसका ग्रॉस बन रहा है। देखिए ये ग्रॉस है, ठीक है, तो इसमें कुछ कटौती होगी। कटौती में आपको कुछ प्रॉफिट प्रोविडेंट फंड होता है जो आपको रिटायरमेंट के वक्त पैसा मिलेंगे। ये colliery mine mining provident fund के नाम से जाना जाता है। इसमें आपको आठ हजार चार सौ अंठानवे रुपया कटौती करेगा और इसका चौदह बारह परसेंट या चौदह परसेंट, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, लेकिन बारह से चौदह परसेंट सरकार देगी। ये तो आपके सैलरी से कटा, लेकिन इससे ज्यादा आपको सरकार देगी। मान लीजिए आपको दस हजार या और एक्स्ट्रा ऐड करेगी तो आपको हो गया उन्नीस हजार के करीब लमसम ही हो गया। अब एक होता है सी एम पी एस, ये पेंशन स्कीम हो गया, ये प्रोविडेंट फंड है जो आप जानते होंगे ई पी एफ ओ।
ईपीएफ आप लोगों को पता होगा, पीएफ जिसको कहते हैं, प्रोविडेंट फंड में यहाँ जमा होता है। सीएमपीएस जो होता है आपको कोलियरी माइंस में अगर आप रिटायरमेंट करते हैं उस टाइम आपको ये आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, पेंशन मिलेगा। तो पेंशन यही पैसा आपको जमा होता रहेगा। फिर यहाँ आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, देखिए कितना है पेंशन के रूप में आपको हर एक महीना में तीन हजार नौ सौ तीस जमा हो रहा है। आप सोचिए कि आप जब तक रिटायर करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग कितना परसेंटेज फिक्स रहता है, इंटरेस्ट सरकार पे करती है, उसके बाद आपको इसमें आपको पेंशन मिलेगा। बात रहता है इलेक्ट्रिसिटी चार्ज का, उसका पाँच सौ दो रुपये महीना में कटौती होती है। और बाकी सब ये जो है इनकम टैक्स में इनको सात हजार रुपया महीना में जाता है, इनकम टैक्स कटौती इनको सात हजार होता है। बाकी ये दो रुपया मिसलेनियस डिडक्शन होता है ताकि ये पूर्णांक में जो होता है डिजिट में आ जाए, दो रुपया ऐड होता है। अब ये टोटल जब कटौती करेंगे तो बीस हजार दस रुपया, कितना कटौती हो गया, बीस हजार दस हजार। ये कितना इन हैंड इसको आ रहा है, sixty one thousand seven hundred ninety five ये सैलरी आ रही है। आप सोच सकते हो कि अगर आप इनिशियल में फोर्टी सेवन थाउजेंड भी है ना, तो आपको इनिशियल वेतन आपको सिक्सटी के करीब बनेगा। ये पचास हजार फिर भी आपको सिक्सटी के करीब बनेगा। अगर शुरुआत में आपको नाइट अलाउंस वगैरह कम देते हैं, नाइट अलाउंस वगैरह भी मिलेंगे, किसी बच्चे को नाइट अलाउंस जोड़ होता है। इसमें एक और सबसे बड़ी बात क्या है कि इन लोग को eighty five thousand, eighty five thousand rupees जो होता है दिवाली के टाइम पे बोनस अलाउंस मिलता है, बोनस, ये समझ रहे हैं बात को, ये बोनस अलाउंस एटी फाइव थाउजेंड रुपया आपको सालाना मिलता है। ये आपको एट्टी फाइव थाउजेंड, ये भी तो आपको जोड़ना होगा। अब जो सरकार आपको ऊपर से दस हजार ऐड कर रही है सीएमपीएफ में, ये भी तो जोड़ेंगे आप, समझ रहे हैं बात को। तो ये सब जोड़ने जाने के बाद आपका जो टोटल जो सैलरी जो होता है, ग्रॉस सैलरी अगर मानता है आठ लाख सालाना, आठ लाख तिहत्तर हजार पाँच सौ आठ रुपया के करीब आपको ग्रॉस सैलरी बनती है। अब इसमें आपको क्या है, मेडिकल अलाउंस है बाबू, मेडिकल फैसिलिटी है, कोई भी बीमारी हो जाए, कोई भी बीमारी हो जाएगा आपको रेफर करने के बाद भी पैसा जो होती है सीआईएल देगी, ठीक है। ये हो गया, पेंशन हो गए, ये सब इसके फायदे हैं। आई थिंक इतने के बाद आप लोग को समझ में आ गया होगा कि आपको क्यों तैयारी करना चाहिए, समझ रहे हो ना। तो ये चलते फिर से मैं कह दे रहा हूं कि जो बच्चे, जो बच्चे अगर सीरियस नहीं हैं तो सीरियस हो जाएं। वर्क लाइफ की बात करते हैं, बहुत बच्चे ने बोला कि सर वर्क लाइफ क्या है, तो वर्क लाइफ का मैंने वीडियो बनाया हूं, जाकर उसको देखें। मैं देख रहा हूं कि मैं इस टाइप का वीडियो बनाता हूं उसका व्यूअर ज़्यादा है, जो पढ़ाने वाला वीडियो बनाता हूँ उसमें व्यूअर कम आ रहे हैं, बहुत कम बच्चे हैं जो देख रहे हैं। और फिर से आप लोग से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उन लोगों के साथ शेयर करें जो तैयारी भी कर रहे हैं, जो नहीं भी कर रहे हैं उनको भी उनको भी पास शेयर करें। एक और चीज़ इसमें छूट गया, वो क्या छूटा, आपको ईएल मिलता है, छुट्टी देखिए ईएल है, ईएल होता है इमरजेंसी लीव, ये जो होता है कैशेबल होता है, इनकैशेबल। इनकैशेबल का मतलब क्या कि अगर आप ईएल छुट्टी नहीं लेते हैं और आपको सालाना अगर मान लीजिए कि पंद्रह छुट्टी बच गया, तो ये आप पंद्रह छुट्टी को कैश के रूप में, मनी के रूप में निकाल सकते हैं। किसके रूप में निकाल सकते हैं? मनी के रूप में। मनी इन द सेंस की आपको जो basic plus S D A plus V D A जोड़ के आएगा, उसका एक दिन का जो वेतन तीस से भागा दे देना है और उसको पंद्रह से गुना करने के बाद उतना सैलरी आपको ईएल में आ जाएगा। ये भी कैशेबल होता है। एचपीएल जो होता है ये भी कैशेबल होता है। हाई ये जो होता है हाफ पेड लीव होता है। सीएल जो होता है कैजुअल लीव होता है। कैजुअल लीव हर जगह बारह दिन मिलता है, पता ना यहाँ पे बारह दिन ही हो गए, यहाँ भी ट्वेल्व डेज कैजुअल लीव होता है। ईएल जो शायद पंद्रह दिन मिलता है, पंद्रह दिन आपको मिलेगा छः महीना पे और पंद्रह दिन मिलेगा छः महीना में, तो टोटल आपको तीस दिन कैजुअल लीव मिलते हैं, सॉरी ईएल मिलते हैं, तीस दिन का ये हो गया। एचपीएल जो ज़्यादातर जो पीएसयू का मैं बात कर रहा हूँ, कोल में पता नहीं, लेकिन मैं एक आम जो हर जगह जो है वो सेम ही है। एचपीएल की बात करें तो हाफ पेड मिलता है, फिफ्टीन डेज मिलता है half paid leave. Half paid leave मतलब कि आधा, पंद्रह दिन का पंद्रह दिन लिखा हुआ इसमें साढ़े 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 सात दिन इसमें आपको छुट्टी मिलेगी। ये पंद्रह पंद्रह करके आपको तीस दिन का मिलता है, तो इसमें भी आपको कितना पंद्रह दिन का ये छुट्टी हो गया। तो छुट्टी का यहाँ पे दिक्कत नहीं है। अगर इसके बाद भी अगर कोई बच्चा को कंफ्यूजन रह गया हो तो फिर हमसे फिर से आप कमेंट में पूछ सकते हैं अगर किसी बच्चे को कंफ्यूजन हो गया हो। ठीक है, चलिए इसी वक्तव्य के साथ मैं अपना, इसी नोट्स के साथ मैं अपना वक्तव्य समाप्त करता हूं और आपसे उम्मीद करता हूं कि जो बच्चे नए नए हैं इस ग्रुप में शेयर जरूर करेंगे और मेरा ग्रो चैनल जो है बहुत जल्दी ग्रो करेगा। आपका आशीर्वाद बना रहे मैं आपके लिए, और मैं चाहता हूं कि मेरे से जितने बच्चे जुड़े हैं वो बच्चे रिजल्ट दें, और जो बच्चे अभी बाबू सोना टोना में लगे हुए हैं ध्यान दीजिए, ये एक महीना, एक महीना जिंदगी का आपका इम्पोर्टेंट दिन है। आप रिजल्ट के बारे में सोचिए, अरे क्या होगा, पांच सीट है, सात सीट है, ऐसा काम नहीं चलने वाला है बाबू। सात सीट है, सात सीट में लड़ना है हमको, बारह घंटा पढ़ना है ना, चौदह घंटा पढ़ेंगे, क्यों नहीं पढ़ेंगे, हमको करना है ना। आरआरबी जेई आने वाला है, आप ऐसा क्या कर रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो। मैं वीडियो बना रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डालता हूँ उस पर, उसके बाद मैं कम्युनिटी पोस्ट में डालता हूँ, बच्चे अगर उस पर जाकर पढ़ के भी मारेंगे तो सही मारेंगे, उसमें भी गलती कर रहे हैं। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है सुधर जाएं। अभी भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो वीडियो देख रहे हैं ना, कम्युनिटी पोस्ट में जो भी डालता हूँ उसको जा करके बनाने की कोशिश कीजिए। एक तरह से समझिए कि आप एग्जाम दे रहे हैं, अगर उस टाइप से करते जाएंगे ना तो आपको प्रैक्टिस होते जाएगा, समझ गए। इस टाइप से एक और शायरी है, झूठी वादे झूठी झूठी कस्में झूठ भी था तेरा चेहरा, समझ रहे हैं बात को। जो लड़के लड़की जो एक साथ मिल रहे हैं उसके लिए लिखा हूं कि झूठी वादे झूठी कस्में झूठ भी था तेरा चेहरा, झूठ झूठ को सच मान के दिल पे किया बसेरा।
समझ रहे हो बात को? तो इसलिए आप आप लोग मेहनत करके, और मैं उम्मीद करता हूं कि इसको आप निकालिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, लेकिन एक वीडियो को आप देखें। धन्यवाद।